अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा सीरियल कलंक के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे दुरैया जिसने झूठ बोला अपनी सास और सबसे, और वो अपने ही झूठ में अब खुद ही फंस चुकी है। इन दोनों माँ बेटी की बातें सुन चुकी थी, जिसके बाद तो उन्होंने दुरैया को अपनी उस फ्रेंड को इनवाइट करने का कह दिया कि ऐसे तो वो चली जाएगी ना मैं कि तुम इनवाइट कर लो। अब ऐसे ही सुबह होते उसने अपनी दोस्त उसी नौशी को कॉल कर ली। शाहरुख का भी जिक्र कर दिया कि तुमने उससे मुझसे मिलवाया है। ये सुनकर तो वो आंखें ही फेर लेती हैं, कौन शाहरुख, मैं किसी शाहरुख को नहीं जानती, और वैसे भी मेरी शादी हो चुकी है, मेरा शोहर अच्छा है, मैं अपना क्यों घर खराब करूंगी, इसलिए उसकी कॉल ही काट दी। अब ये दुरैया तो और भी फंस चुकी है, बस इस वहाज को ट्रैप करने की पूरी कोशिश कर चुकी है, और वो भी इमोशनली। आप सब लोग मुझ पर शक कर रहे हैं ना? वहाज ने वजह पूछी, किसी ने कुछ कहा? वहाज हर बात कहनी जरूरी नहीं होती, कुछ चीजें महसूस हो जाती हैं। तभी वो उसकी वालदा का जिक्र करती है, तो उसने कह दिया कि तय हो गया, तुम अपनी दोस्त को यहाँ पे बुला लो खाने पर, किसी बहाने अम्मी की बात भी रह जाएगी और उनका शक भी दूर हो जाएगा। अब दुरैया बहुत बुरी फंस चुकी है, लेकिन बहाने करने तो वो अच्छे से जानती है। अब कुछ कह दे कि मेरे दोस्त को इमरजेंसी हो गई या वो चली गई या उसकी तबीयत खराब हो गई, तो वहाँ पर सारा जिसकी प्रमोशन हो चुकी है, दानियाल उसके काम से बहुत इम्प्रेस्ड है, उसे प्रोजेक्ट हेड बनाया गया तो वो अब प्रेजेंटेशन पेश करती है। तो दानियाल ये सब देखकर खुश हुआ, आपने अपने तौर पर जितना भी काम किया है वो काफी ठीक है। यूं फिर दानियाल जब सारा के साथ बैठा तो वहां पर जिक्र कर देता है, खवातीन के लिए किसी भी शोबे में काम करना किसी भी दौर में आसान नहीं रहा। तभी वो अपनी वालदा का जिक्र करते हुए और भी जज्बाती हो गया। मेरी अम्मा को भी काफी टफ टाइम दिया गया, उन्हें हिरासा किया गया। अब दानियाल जो कि इस फेज से गुजर चुका है, इसीलिए उसे किसी की भी मैली नीयत, बुरी नीयत बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती। और यही वो दानियाल है जो सारा को डिजर्व करता है और यही सारा है जो दानियाल को ही डिजर्व करती है। अब तो व्यूअर्स बड़ी बेसब्री के साथ इंतजार है कि कब दानियाल और सारा एक होंगे और वो दुरैया अपने माजी से दौड़ती ही रहेगी। और फिर जब उसका सबके सामने पोल खुलेगा तब दोनों माँ बेटी सर उठाकर जीने के लायक भी नहीं रहेंगे।